दोस्तों, T20 विश्व कप शुरू होने वाला है और इंडिया का स्क्वाड जल्द ही घोषणा किया जाएगा। ऐसे में क्रिकेट फैंस के दिमाग में एक ही बात चल रहा है, क्या Riyan Parag T20 विश्व कप खेलेंगे? दोस्तों, Riyan Parag की बल्लेबाजी में कितना दम है ये तो आप लोगों ने देख ही लिया, लेकिन उसकी बल्लेबाजी में कितना गहराई है वो भी जानना जरूरी है। Riyan Parag असम की गुवाहाटी से आता है, यानी नॉर्थ ईस्ट से आता है। Riyan Parag असम की ओर से IPL में खेलता हुआ दूसरा खिलाड़ी है। उससे पहले अबू नासिम अहमद ने भी खेला था मुंबई के लिए। Riyan Parag असम से पहला खिलाड़ी है जिन्होंने इतना बड़ा मंच पर शानदार खेल दिखाए। Riyan Parag की शानदार प्रदर्शन के बाद बड़े बड़े मंच पर उनके बारे में चर्चा होने लगी है। Riyan Parag तो काफी साल से IPL खेल रहा है, लेकिन उनका प्रदर्शन उतना खास नहीं था। लेकिन 2024 में वो आए और छा गए। 2024 में Riyan Parag ने डोमेस्टिक क्रिकेट में शानदार बल्लेबाजी की, कोहरा मचा दिया और उस फॉर्म को जारी रखते हुए IPL में आए और यहां भी छा गए। उन्होंने तीन अर्धशतक लगा दिए। Riyan Parag को Rajasthan Royals ने काफी बैक किया है और उसका फायदा इस समय Rajasthan Royals को मिलता हुआ। लेकिन 2024 में जिस तरह से उन्होंने शुरुआत किया, सबकी नजरें उनकी तरफ है। अगर आप यूं कहे कि Riyan Parag के ऊपर बीसीसीआई की नजर भी है तो भी गलत नहीं होगा। ऐसा भी हो सकता है कि Riyan Parag 2024 की T20 विश्व कप भी खेल जाए। Riyan Parag में टैलेंट कूट कूट के भरा है और एक समय ये बड़ा नाम कमाएगा। सभी दिग्गज ये कह रही है कि Riyan Parag की बल्लेबाजी देखने लायक है। IPL की बाहर की जो दुनिया है, डोमेस्टिक लिस्ट ए की match, Ranji trophy, first class cricket में Riyan Parag ने कोहरा मचा दिया। वह बुलेट की रफ्तार से दौड़ रही है Riyan Parag. डोमेस्टिक में Riyan Parag one man army की तरह असम को सिंगल हैंडेड मैच जीता रही है। एक मैच में नहीं बल्कि लगातार एक की बात एक मैच में Riyan Parag शानदार बल्लेबाजी करते हुए असम को जिता रही है। Riyan Parag असम का वो हीरा है जिन्हें काफी तराशने के बाद ही मिला है। डोमेस्टिक क्रिकेट से फॉर्म लेके आए Riyan Parag ने IPL में आग लगा दी। बीस में तो Riyan Parag ने ऑरेंज कैप ही छीन लिया था। Riyan Parag ने आठ मैचें खेली है और सात इनिंग्स है और रन बनाए 318। Riyan Parag का एवरेज है 63.60 और Riyan Parag का स्ट्राइक रेट है 161.42। Riyan Parag ने तीन अर्धशतक लगाए और टॉप स्कोर है 84 not out. Riyan Parag ने तो दो ऐसे इनिंग्स खेले जिसमें लगभग शतक बना ही दिया था। Riyan Parag का उम्र है 2024 में 22 साल। Riyan Parag ने IPL में कुल 62 मैचें खेली है। Riyan Parag ने IPL में 51 इनिंग्स खेले हैं और कुल रन बनाए हैं 918। कुल मिलाकर IPL में Riyan Parag ने पांच अर्धशतकें लगाई है। Riyan Parag का अर्धशतक कम होने का वजह भी है क्योंकि पहले Riyan Parag फिनिशर के रूप में काफी नीचे आते थे, लेकिन इस साल उनको प्रमोट किया गया चार नंबर पर। अगर रिपोर्ट की माने तो T20 विश्व कप में Riyan Parag जाने वाला है। कई सारे दिग्गज ये बातें कर रही है। फिलहाल सबकी मुंह पर Riyan Parag का नाम है और काफी ज्यादा चर्चा होने लगी है उनके बारे में और बीसीसीआई की नजरें निश्चित तौर पर Riyan Parag के ऊपर होंगे।
और Riyan Parag को चुनने का वजह भी है, उन्होंने जबरदस्त खेल खेला है और इस तरह से अगर खेलते रहेंगे आखिरी तक तो निश्चित तौर पर Riyan Parag को T20 वर्ल्ड कप में देखा जाएगा। Riyan Parag की सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि वो एक बॉलर भी है और शानदार गेंदबाजी वो करते हैं और फील्डिंग भी तगड़ा करती है, इसलिए उम्मीद किया जाता है कि कई खिलाड़ी से आगे Riyan Parag को आप देख सकते हैं T20 विश्व कप में। कोई लोग तो ये कहते हैं कि जिस खिलाड़ी ने अभी तक भारत के लिए नहीं खेला है उसको डायरेक्ट T20 विश्व कप में कैसे ले जाएंगे, लेकिन ऐसा एक उदाहरण मैं आपको देता हूं। यूसुफ पठान 2007 की T20 विश्व कप में उनको ले गया था, डायरेक्ट विश्व कप में उनको फाइनल में खिलाया गया। तो इस तरह से मुझे लगता है कि Riyan Parag को T20 विश्व कप में लिया जा सकता है। टीम इंडिया में फिलहाल Riyan Parag की काफी जोरदार डिमांड है। उनके जैसा बल्लेबाज टीम इंडिया में चाहिए, उनके जैसा फिनिशर टीम इंडिया में चाहिए, Riyan Parag की जैसा All-rounder टीम इंडिया में चाहिए। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।